सर्दियाँ स्टार्ट होते ही सादी दाल अच्छी नहीं लगती खाने में तो आज हम बनाएँगे तड़के वाली दाल। अगर फ्रेंड्स इस तरह से आपने बनाया तो बहुत ही अमेजिंग लगता है इसका टेस्ट, बनाना भी बहुत इजी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया है अरहर का दाल और दो चम्मच लिया है मसूर दाल। तो दोनों सेम एक ही कप में ले रहे हैं। तो देखिए इतना क्वांटिटी करीब एक कप के हुआ है और हम इसे धो लेंगे। तो ये आराम से तीन से चार लोग के लिए मैं बना रही हूँ और इसे दो से तीन पानी से अच्छे से रगड़ के धो लेंगे ताकि जो भी इसमें केमिकल या पॉलिश हो क्लीन हो जाए। दाल हमारा धुल चुका है। ये प्रोसेस आप डायरेक्ट कुकर में ही करना, मुझे आपको दिखाना था तो इसलिए मैंने प्लेट में रखा है। यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज और एक टमाटर और खूब ढेर सारी हरी धनिया पत्ती और एक हरी मिर्च। हमें तीखेपन का भी ध्यान देना है क्योंकि तड़के में आगे यूज़ होगा। तो इन सारी चीज़ों को मैं अभी कुकर में ट्रांसफ़र कर लूँगी। तो जितना भी आप दाल डाल रहे हो, जिस भी कटोरी से या कप से, उसका तीन गुना पानी जाएगा। तो मैंने एक कप दाल लिया था करीब, दोनों दाल मिला के। तो अभी इसमें मैं तीन कप पानी ऐड करूँगी। एक बार आप इस तरह से बनाइएगा, बनाना भी बहुत आसान है, टेस्ट में तो बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो बस लिड लगा के इसे तीन सीटी तक पकने देंगे। हल्दी और नमक डाल देंगे स्वादानुसार। सबसे पहले पानी को अच्छे से गर्म कर लेंगे, उसके बाद मीडियम फ्लेम पे हम इसे तीन सीटी लगाएंगे। तीन सीटी बाद देखिए अच्छे से एयर निकल चुका था। तो अभी दाल भी हमारा परफेक्ट पक चुका है, लेकिन थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है। तो यहाँ पे आप गर्म पानी डाल के जितना पतला चाहिए उस हिसाब से आप कर सकते हो, लेकिन ये वाली दाल तड़के वाली थोड़ा सा गाढ़ा ही रहेगा। तो यहाँ पे मैंने करीब पाँच से सात चम्मच गर्म पानी डाला है। तो गरम गरम ही डालना है, एकदम उबलता हुआ पानी। अब हम तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पे तीन चम्मच सरसों का तेल, एक चम्मच जीरा, सरसों का तेल थोड़ा एक्स्ट्रा ही डालिएगा, एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, ये आप ज़रूर डालना, इससे टेस्ट बहुत ही बढ़ जाएगा दाल का। पाँच से सात करी पत्ती। अभी गैस का फ्लेम लो ही करेंगे। अगर आपका तड़का जल रहा है, आपको लग रहा है, तो गैस बंद कर दीजिए। पाचक के लिए थोड़ा सा हींग, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हल्दी डाल रही हूँ क्योंकि दाल में थोड़ा हल्दी कम लग रहा है।
अगर आप ज़्यादा लाल वाली दाल चाहिए तो यहाँ पे कश्मीरी मिर्च आप डेढ़ चम्मच डालिए और थोड़ा सा मैंने घी डाला है करीब आधा चम्मच। तो बस तड़का भी हमारा रेडी है। मैंने बीच में गैस बंद कर दिया था, अभी मैं लास्ट में इसे ऑन कर दी हूँ और इस तरह से हिलाते हुए अपना तड़का लगा लेंगे। तो देखिए ये बन गया है। अब सर्दी हो चाहे गर्मी, आप ये तड़का वाली दाल आपको बहुत पसंद आने वाली है। ऊपर से धनिया पत्ती डाल देंगे और आधा नींबू निचोड़ देंगे। तो बस आप इसे किसी भी रोटी के साथ या तो चावल के साथ खाइए, बहुत ही अमेजिंग लगता है। तो है ना बनाना बिल्कुल आसान। अगर थोड़ी सी भी रेसिपी अच्छी लगती है आपको तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं कमेंट करना ना भूलें। तो मैं इसे सिंपल सा चावल और सब्ज़ी के साथ सर्व कर रही हूँ। तो देखिए कितना अच्छा टेक्सचर है इसका। इसके साथ मैंने फ्राई गोभी बनाई है, इसकी भी रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। तो बनाइए और खाइए, मज़े करिए। Thanks for watching.